लेखक और निर्देशक rajkumar hirani munnabhai film की अपनी तीसरी किस्त बनाना चाहते थे, जिसका नाम munnabhai chale america था, जिसमें डिबोनियर sanjay dutt और arshad warsi को फिर से कास्ट किया गया था, जो पहले दो फिल्मों में भी मुन्ना भाई और सर्किट बने थे। लेकिन rajkumar hirani विभिन्न कारणों से मुन्ना भाई की ये तीसरी फिल्म नहीं बना सके। rajkumar hirani हिंदी फिल्म उद्योग के सर्वश्रेष्ठ शिल्पकारों में से एक है और रचनात्मकता के स्वामी हैं। वे फिल्म देखने वाले दर्शकों की नब्ज को पहचानते हैं और बिल्कुल वैसी ही फिल्में बनाते हैं जो दर्शकों को पसंद आती हैं और उसके दीवाने हो जाते हैं, और जब उनकी फिल्म रिलीज होती है तो सिनेमा घरों में उमड़ पड़ते हैं। rajkumar hirani ने अब तक पांच फिल्में लिखीं और निर्देशित की हैं और अविश्वसनीय रूप से सभी पांच फिल्में सुपर डुपर हिट साबित हुई हैं, जो हिंदी फिल्म उद्योग में सबसे ज्यादा कमाई करने वाली फिल्में हैं। कमाई के अलावा उनकी फिल्में सभी लोकप्रिय पुरस्कारों और राष्ट्रीय पुरस्कारों में भी अपना जलवा बिखेरती रही हैं। ऐसी अमाप सफलता आज के युग में किसी भी लेखक या निर्देशक के लिए नहीं देखा गया है। rajkumar hirani की पिछली पांच रिलीज फिल्में मुन्ना भाई एमबीबीएस, लगे रहो मुन्ना भाई, 3 idiots, पीके और संजू थीं। इन सभी फिल्मों को दर्शकों ने खूब पसंद किया था और समीक्षकों द्वारा सराहा भी गया था। इन सभी फिल्मों ने रिलीज होते ही box office पर रिकॉर्ड तोड़ दिए। अब बारी है उनकी छठी फिल्म dunki की, जिसे rajkumar hirani ने लिखा और निर्देशित किया है। क्या rajkumar hirani अपनी छठी फिल्म से अब तक का सबसे लंबा छक्का लगाएंगे? फिल्म 21 दिसंबर को रिलीज हुई है, जो कि क्रिसमस वीक है और उसके बाद न्यू ईयर की छुट्टियां भी हैं। तो यह स्पष्ट है कि अगले दो सप्ताह तक सिनेमाघरों में सिर्फ dunki फिल्म चलेगी। फिल्म को box office पर अच्छी एडवांस बुकिंग भी मिली है। ट्रेलर देखने पर dunki की कहानी का पता चलता है कि यह डोंकी रूट घटना पर आधारित है। डोंकी रूट एक ऐसा शब्द है जिसे उन लोगों द्वारा चुने गए अवैध मार्ग के लिए दिया जाता है जो किसी दूसरे देश के वैध वीजा के बिना उन देशों में प्रवास करना चाहते हैं। मुख्य रूप से इस डोंकी रूट का उपयोग पंजाब, हरियाणा, हिमाचल प्रदेश और कभी-कभी गुजरात के लोग भी करते हैं। चूंकि पंजाब के लोग आमतौर पर गधे को डंकी कहते हैं, इसलिए वे डोंकी रूट को डंकी रूट कहते हैं। इसलिए rajkumar hirani और shahrukh khan ने अपनी नई फिल्म का नाम dunki रखा है। ट्रेलर में हम देख सकते हैं कि पंजाब से कुछ लोग इंग्लैंड के लंदन में बसना चाहते हैं। shahrukh khan उस समूह के नेता की भूमिका निभाते हैं जो किसी भी कीमत पर लंदन जाना चाहते हैं।
ट्रेलर में लोगों के सामने आने वाली विभिन्न चुनौतियों का भी पता चलता है, जिसमें अंग्रेजी सीखने से लेकर अपने सीने पर गोलियां खाना और उन सपनों को पूरा करने के लिए विभिन्न जेलों में जाना शामिल है। और ये वो सपने हैं जो कभी सच नहीं हो सकते। इसलिए dunki एक संदेश देने वाली फिल्म लगती है। लेकिन जब हम कुछ साल पीछे जाते हैं तो हमें sanjay dutt और arshad warsi अभिनीत Vidhu vinod chopra द्वारा निर्मित और rajkumar hirani द्वारा निर्देशित फिल्म munnabhai chale america का एक टीजर याद आता है। टीजर में उन्होंने दिखाया था कि कैसे मुन्ना भाई sanjay dutt और सर्किट arshad warsi अमेरिका जाना चाहते हैं, लेकिन वो दोनों इस चक्कर में जेल पहुंच जाते हैं। तो इससे ये सस्पेंस खुलता है कि munnabhai chale america और नई फिल्म dunki की कहानियों में कुछ सामान्य सूत्र हैं। rajkumar hirani ने munnabhai chale america में क्या बदलाव किए जिसे dunki बनाया जा सकता है? उन्होंने अमेरिका की जगह इंग्लैंड ले ली। फिर उन्होंने हीरो के रूप में sanjay dutt की जगह shahrukh khan को कास्ट किया। arshad warsi की जगह rajkumar hirani ने विक्की कौशल, तापसी पन्नू और बोमन ईरानी को लिया। ऐसा लगता है कि बाकी कहानी को बदलते समय के साथ और अधिक समकालीन बनाने के लिए रचनात्मक रूप से समायोजित किया गया है। लेकिन हमें ऐसा क्यों लगता है कि rajkumar hirani ने अपने आइडिया का दोबारा इस्तेमाल किया होगा? क्योंकि मुंबई के हिंदी फिल्म इंडस्ट्री के गलियारों में से एक ऐसी रोचक कहानी का पता चला है कि कैसे फिल्म लगे रहो मुन्ना भाई का निर्माण हुआ था। जब rajkumar hirani की पहली फिल्म मुन्ना भाई एमबीबीएस जबरदस्त हिट हो गई और दुनिया भर से आलोचनात्मक प्रशंसा अर्जित की, तब निर्देशक rajkumar hirani और निर्माता Vidhu vinod chopra मुन्ना भाई फिल्म की दूसरी किस्त बनाने निकले। sanjay dutt और arshad warsi रातों रात सेंसेशन बन गए थे, जिससे sanjay dutt का करियर पुनर्जीवित हो गया और arshad warsi को सब कॉमेडी किंग कहने लगे थे। इस स्टारडम और फैंस की इच्छा को देखते हुए rajkumar hirani ने एक ऐसी कहानी की तलाश शुरू की जिसे मुन्ना भाई और सर्किट की अगली कहानी के रूप में रूपांतरित किया जा सके। चूंकि sanjay dutt ने मुन्ना भाई एमबीबीएस में एक इच्छुक डॉक्टर की भूमिका निभाई थी, rajkumar hirani के मन में एक विचार आया, क्यों ना sanjay dutt को मुन्ना भाई की अगली फिल्म में एक वकील की भूमिका निभानी चाहिए। लेकिन काफी रिसर्च और जद्दोजहद के बाद वकील के तौर पर मुन्ना भाई की कहानी आकार नहीं ले सकी।
समय खत्म हो रहा था क्योंकि sanjay dutt अन्य फिल्मों में व्यस्त हो रहे थे और उनकी अपेक्षित जेल की सजा भी आगामी मुन्ना भाई फ्रेंचाइजी को पटरी से उतार सकती थी। तभी rajkumar hirani के दिमाग में एक आइडिया आया। उनके पास पहले से ही एक युवा लड़के की कहानी थी जो अंग्रेजों से भारत की आजादी के समय बापू महात्मा गांधी जी का अनुयायी था। लेकिन एक दिन बापू और उनके अनुयायियों के अहिंसक विरोध प्रदर्शन में उस लड़के के सिर पर अंग्रेजों का डंडा लग जाता है, जिससे वो लड़का कोमा में चला जाता है। कुछ वर्षों के बाद जब वह कोमा से उठता है तो दुनिया बदल चुकी थी। भारत को अंग्रेजों से आजादी मिल चुकी थी और नाथूराम गोडसे ने बापू की हत्या कर दी थी। युवा लड़का गांधी जी की शिक्षाओं का प्रसार करते हुए अहिंसक क्रांति शुरू करता है। इन शिक्षाओं को वो गांधीगिरी नाम देता है। ये कहानी कई सालों तक लेखक और निर्देशक rajkumar hirani के पास रही। चूंकि rajkumar hirani वकील मुन्ना भाई के लिए कहानी ढूंढ रहे थे, लेकिन जब नहीं मिला तो rajkumar hirani ने बड़ी चतुराई से इसी कहानी को मुन्ना भाई और गांधी जी की कहानी में जोड़ दिया और एक नई फिल्म लगे रहो मुन्ना भाई बनाई। ये प्रतिभाशाली कार्य केवल जीनियस rajkumar hirani ही कर सकते थे। और फिर लगे रहो मुन्ना भाई, मुन्ना भाई एमबीबीएस से भी बड़ी हिट फिल्म साबित हुई। इसीलिए अगर हम कहें कि फिल्म dunki का जन्म मूल munnabhai chale america विचार से हुआ होगा तो कोई बड़ी बात नहीं है। और dunki की एडवांस बुकिंग से पता चलता है कि ये rajkumar hirani के करियर की सबसे बड़ी हिट फिल्म होगी। लेकिन क्या यह shahrukh khan की इस साल रिलीज हुई फिल्में पठान और जवान के box office collection को पार कर पाएगी? इसके लिए हमें इंतजार करना होगा। rajkumar hirani ने अपनी पिछली हर फिल्म में कम से कम एक खास चीज जोड़ी थी, जैसे मुन्ना भाई एमबीबीएस में जादू की झप्पी, लगे रहो मुन्ना भाई में गांधीगिरी, 3 idiots में ऑल इज वेल। इन सभी फिल्मों में ये चीजों ने अद्भुत काम किया था और इनसे सकारात्मक प्रचार पैदा हुआ। यदि फिल्म dunki में इस तरह की कोई आकर्षक चीज होगी तो dunki निश्चित रूप से एक ब्लॉकबस्टर फिल्म साबित होगी। क्या dunki बंद पड़ी munnabhai chale america से प्रेरणा लेती है या एक अनूठी कथा के रूप में खड़ी होती है, यह तो समय ही बताएगा। rajkumar hirani की सिनेमाई क्षमता, shahrukh khan की करिश्माई स्क्रीन प्रेजेंस के साथ फिल्म dunki दर्शकों को एक आकर्षक अनुभव देने का वादा करती है, जिसे वे सिल्वर स्क्रीन पर देखने का बेसब्री से इंतजार कर रहे हैं।